So guys welcome back to our channel dynamic techno. Guys आप infinix मोबाइल यूज करते हैं तो दोस्तों अपना infinix मोबाइल पर एक प्रॉब्लम जरूर फेस करने के लिए पड़ता है। क्या होता है दोस्तों, जब आपका infinix मोबाइल होता है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक पावर ऑन होता है, तभी दोस्तों आपको मेनी चैलेंजेस फेस करने के लिए पड़ता है। सो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको क्यों दिखाई देता है, इसका रीजन क्या है और इसका सोल्यूशन क्या है। दोस्तों पूरी वीडियो में आपको मेथड वाइज डिटेल पर बताऊंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसका रीजन क्या है। तो पहला रीजन हो सकता है दोस्तों अपना मोबाइल में कोई भी ऑन ब्रांड चार्जर आप यूज करते हैं तभी दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको हो सकता है। दूसरा नंबर रीजन हो सकता है दोस्तों अपना मोबाइल बहुत ज़्यादा हीट होने की वजह से अपना मोबाइल क्या करता है, ऑटोमेटिक स्विच ऑफ करके ऑटोमेटिक ऑन करता है। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा दोस्तों अपना मोबाइल जब बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है तभी दोस्तों अपना मोबाइल को कूल डाउन होने में छोड़ देना है। तीन नंबर रीजन हो सकता है दोस्तों आपका मोबाइल का बैटरी अगर डैमेज हुआ है तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देखने के लिए मिलेगा। और भी कई सारे कॉजेस होता है दोस्तों जो कि आपको मेन कॉजेस बता दिया हम। और मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों अगर आपका मोबाइल का बैटरी में प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि हार्डवेयर प्रॉब्लम नहीं है, सॉफ्टवेयर इशू है, तो दोस्तों जो भी मैं मेथड बताऊंगा आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी अपना मोबाइल पर अप्लाई करने के बाद काम करेगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
पहले दोस्तों अपना मोबाइल को आपको सेफ मोड एनेबल करना है। तो कैसे एनेबल करना है दोस्तों अपना infinix मोबाइल में सेफ मोड, चलिए आपको बताता हूं। पहले दोस्तों अपना मोबाइल का पावर बटन को थोड़ा आपको प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पावर ऑफ का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। इसमें आपको थोड़ा सा टैप करके रखने के बाद रिबूट टू सेफ मोड आपको देखने के लिए मिलेगा। इसमें दोस्तों आपको येस कर लेना है। येस करने के बाद दोस्तों जो आपका मोबाइल होता है अभी सेफ मोड एनेबल हो जाएगा। इसमें रिबूट होने दो इसको। रिबूट होने के बाद दोस्तों जो भी आपका कोर एप्लीकेशन होता है दोस्तों वो दिखाई देगा और जो भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल किए हैं दोस्तों वो यहाँ पर हाइड हो जाएगा। चलिए इसको अनलॉक कर लेता हूँ। देखने के लिए मिलेगा सेफ मोड एनेबल हो चुका है। You can see जो भी मेरा एप्लीकेशन था दोस्तों थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वो भी यहाँ पर हाइड हो चुका है। अभी आपको क्या करना है दोस्तों, अपना मोबाइल को कंटिन्यूसली आपको पांच से छह घंटे तक आपको यूज करना है और देखना है दोस्तों जो आपका मोबाइल होता है वो स्विच ऑफ होता है या फिर नहीं। अगर दोस्तों स्विच ऑफ नहीं होता है तो सही बात है, अगर स्विच ऑफ होता है तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट मेथड पर आपको क्या करना है बताऊंगा। तो आपको यहाँ पर सेफ मोड को डिसेबल करने के लिए दोस्तों अपना मोबाइल को आपको रिबूट यानी कि आपको restart कर लेना है। restart करने के बाद दोस्तों जो आपका सेफ मोड होता है वो डिसेबल हो जाएगा। चलिए आपको दिखा देता हूँ, restart कर लेता हूँ। restart करने के बाद जो सेफ मोड होता है अभी देखने के लिए मिलेगा डिसेबल हो चुका है। Then दोस्तों दो नंबर मेथड पर अपना मोबाइल पर कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करके रखे हैं कोई भी ब्राउजर से, तो उसको आपको पहले अनइंस्टॉल करना है। कई बार दोस्तों ऐसे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होते हैं जो आपका मोबाइल को इफेक्ट करके ये प्रॉब्लम आपको हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों ये जो स्नैपचैट आपको आपको देखने के लिए मिलेगा, इसमें थोड़ा सा आपको टैप करके रखने के बाद आपको अनइंस्टॉल पर क्लिक कर लेना है। कोई भी ऐसे एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करके रखे हैं उसको आपको पहले अनइंस्टॉल कर लेना है। सारे का दोस्तों यहाँ पे अनइंस्टॉल करने के बाद जो आपका मोबाइल को एक बार restart कर लेना है। restart करने के बाद दोस्तों जो आपका प्रॉब्लम होता है दोस्तों पॉसिबिलिटी तो है कि आपका जो प्रॉब्लम होता है वो सॉर्ट आउट हो जाए। ये दोस्तों आपको दो नंबर मेथड पर ऐसे करना है। तीन नंबर मेथड पर दोस्तों अपना मोबाइल को आपको फोर्स रिबूट करना है। तो कैसे करना है दोस्तों आपको चलिए बताता हूँ। अपना मोबाइल को पहले पावर ऑफ कर लेना है। पावर ऑफ करने के बाद दोस्तों अपना मोबाइल जब कंप्लीटली पावर ऑफ हो जाएगा then दोस्तों आपको यहाँ पर अपना मोबाइल का volume off button and power button को आपको एक ही साथ में आपको प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखने के बाद दोस्तों जो आपका मोबाइल होता है वो रिकवरी मोड में आ जाएगा। या फिर कई लोगों का दोस्तों यहाँ पर नो कमांड का जो ऑप्शन होता है, जो एरर होता है, वो आपको दिखाई देगा। तभी दोस्तों आपको क्या करना है, अपना मोबाइल का power button and volume up button आपको एक बार क्लिक कर लेना है। एक बार क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपका रिकवरी मोड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, कई सारे ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर रिबूट सिस्टम now आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपको क्लिक कर लेना है दोस्तों। इसमें क्लिक करके आपको पावर बटन पर क्लिक करना है। Then दोस्तों यहाँ पे आपका जो मोबाइल होता है वो फोर्स रिबूट हो जाएगा। फोर्स रिबूट में आपको क्या फायदा मिलेगा दोस्तों मैं आपको बता दूं। आपको यहाँ पे जो भी आपका ड्राइवर वगैरह क्रैश हुआ है तो दोस्तों ये रिपेयर करके रिफ्रेश करके आपको दे देता है। तो आपको तीन नंबर मेथड पर दोस्तों अपना मोबाइल को फोर्स रिबूट कर लेना है। फोर्स रिबूट में दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम होता है वो ऐसे भी सॉर्ट आउट कर सकते हैं। फोर्थ नंबर मेथड पर दोस्तों आपको सेटिंग पर चले आना है। सेटिंग पर चले आके दोस्तों आपको यहाँ पर सिस्टम पर क्लिक करना है। सिस्टम पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा then advance पर क्लिक करना है। एडवांस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करना है। सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑनलाइन अपडेट आपको देखने के लिए मिलेगा। ऑनलाइन अपडेट पर क्लिक करना है। कोई भी अपडेट अगर आपको मिला होगा दोस्तों अपना मोबाइल पर तो पहले दोस्तों आपको सिस्टम अपडेट करना है। कई बार दोस्तों आप सिस्टम अपडेट नहीं करने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आपको हो सकता है और कई बार दोस्तों अपना सिस्टम अपडेट करने से भी ये प्रॉब्लम होता है, कई बार बग वगैरह होने की वजह से। तो यहाँ पे आपको सिस्टम अपडेट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों आपको बैक चले आना है। बैक चले आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फाइंड करना है शेड्यूल पावर ऑफ ऑन देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे लिखा है शेड्यूल पावर ऑफ ऑन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों इसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कई बार जो आपका शेड्यूल पावर ऑफ ऑन होता है ये ऑन होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आपको दिखाई देता है, तो इसको आपको ऑफ कर लेना है। ऑफ करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा, आपको बैक चले आना है। चलिए मैं बैक चले जाता हूँ। फिफ्थ नंबर मेथड पर दोस्तों आपको मेनू बार पर चले आके यहाँ पे आपको फाइंड करना है फोन मास्टर। फोन मास्टर को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा बूस्ट now. Boost now पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका जो फोन होता है उसको आप स्पीड अप कर सकते हैं। दोस्तों ये जो मेथड को आपको डेली करना है अपना मोबाइल पर, जो आपको यहाँ पर करने के बाद अपना मोबाइल पर स्मूथनेस आ जाएगा। You can see दोस्तों यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिलता है, जो कि यहाँ पे जंक फाइल पर क्लिक करना है। जंक फाइल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अपना मोबाइल का जो भी जंक फाइल है दोस्तों इसको आप क्लियर कर सकते हैं। तो क्लीन पर क्लिक करने के बाद चलिए मैं इसको परमिशन दे देता हूँ। इसमें क्लिक करके दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा टर्न ऑन कर लेना है। चलिए मैं कर लेता हूँ, इसको करके यहाँ पे टर्न ऑन करता हूँ। बैक आने के बाद दोस्तों जो भी आपका फोन का कैश डाटा होता है वो दिखाई देगा। You can see यहाँ पे क्लीन पर क्लिक करता हूँ, दो जी बी के आसपास है दोस्तों। आपको ये डेली सुबह शाम आपको करना है, तभी अपना मोबाइल पर स्मूथनेस आ जाएगा। यहाँ पे चलिए बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कई सारे और ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। फोन कूलर का ऑप्शन मिलेगा। अगर दोस्तों आपका फोन बार बार हीट होता है तभी दोस्तों यहाँ पे फोन कूलर पर आके दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। चलिए इसमें क्लिक कर लेता हूँ। Then दोस्तों यहाँ पे डिटेक्ट करेगा जो भी एप्लीकेशन है दोस्तों आपको दिखाई देगा। Then यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा जो भी एप्लीकेशन यहाँ पर ये सिलेक्ट नहीं है तो दोस्तों आपको सिलेक्ट करके यहाँ पे कूल डाउन पर आपको क्लिक कर लेना है। You can see जो भी आपका मोबाइल अगर हीट हुआ है तो दोस्तों ये पूरी तरह से कूल डाउन हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। इस तरीके से दोस्तों ये फ्यूचर को आपको यूज करना है, डेली करना है दोस्तों ये मेथड को, ठीक है। आपका जो मोबाइल होता है वो स्मूथनेस आ जाएगा, उसके साथ साथ स्पीड अप भी आ जाएगा। ऑलराइट, और यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है एंटीवायरस। एंटीवायरस में दोस्तों आपका जो पेमेंट एनवायरनमेंट होता है, सिक्योरिटी वायरस वगैरह है अपना मोबाइल में आप चेक कर सकते हैं। ये हंड्रेड होना चाहिए दोस्तों, यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा।
सिक्योरिटी रिस्क जीरो है, आपको यहाँ पर ऐसे चेक कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं बैक चले आता हूँ और एक मेथड पर दोस्तों आपको सेटिंग पर चले आना है। सेटिंग पर चले आके दोस्तों यहाँ पे अपना मोबाइल को आपको एक बार फैक्ट्री रीसेट करना है। कई बार दोस्तों फैक्ट्री रीसेट नहीं करने की वजह से भी ये प्रॉब्लम होता है। तो आपको यहाँ पर सिस्टम पर चले जाके दोस्तों आपको एडवांस का ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। एडवांस का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा फैक्ट्री रीसेट, ठीक है। यहाँ पे देखने के लिए मिलता है रीसेट ऑप्शन, तो इसमें मैं क्लिक करूंगा। Then यहाँ पे erase all data factory reset आपको देखने के लिए मिलेगा। इसमें क्लिक करके दोस्तों अपना मोबाइल को एक बार फैक्ट्री रीसेट कर लेना है। जो भी डाटा होता है दोस्तों आपको पहले आपका जो भी फोटो वीडियो इमेजेस जो भी कॉन्टैक्ट है दोस्तों आपको उसको बैकअप कर लेना है। कैसे बैकअप करना है दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो एक डेडिकेटेड वीडियो में पहले से बना के रखा हूं, उसका जो लिंक है आपको आई बटन में एंड स्क्रीन में दे दूंगा, जाके चेकआउट कर सकते हैं। Then दोस्तों आपका मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट करके आपको देख लेना है जो आपका प्रॉब्लम होता है कई बार सॉर्ट आउट हो सकता है। तो इस वीडियो का जो लास्ट मेथड है दोस्तों अपना मोबाइल का बैटरी को एक बार रिमूव करके फिर से इंसर्ट करना है। अगर दोस्तों आपको सही से पता है तभी जाके दोस्तों ये मेथड को करना है, अदरवाइज दोस्तों आपको नहीं पता है कैसे खोला जाता है तभी आपको ये मेथड को स्किप करना है, इसीलिए मैं लास्ट में रखा हूँ। अगर दोस्तों आपके पास टूल है और आप खोलना चाहते हैं तो यूट्यूब में जाके दोस्तों अपना मॉडल को सर्च करके वो वीडियो देख सकते हैं, कैसे खोलना है दोस्तों आपको पता चल जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा अगर आपका नया मोबाइल है और अभी तक वारंटी खत्म नहीं हुआ है तो दोस्तों आपको बैक केस को नहीं खोलना है, अदरवाइज आपका जो वारंटी होता है वो एक्सपायर हो जाएगा, वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ऐसे दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। अगर कोई भी प्रॉब्लम वगैरह आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऑलराइट
गाइस, आपने देख लिया कि जो आपका infinix मोबाइल होता है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक ऑन होता है। तो ये प्रॉब्लम का आपको कैसे सॉर्ट आउट करना है पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर बता दिया हूँ। ऐसे दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। अगर कोई भी प्रॉब्लम वगैरह आता है तो मुझे कमेंट में बता सकते हैं। मोबाइल को एक बार बैकअप करके फैक्ट्री रीसेट करना चाहते हैं तो कैसे करना है दोस्तों एक डेडिकेटेड वीडियो में पहले से बना के रखा हूँ, उसका जो लिंक है आपको आई बटन में, एंड स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जाके चेकआउट कर सकते हैं। और अभी तक मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon, goodbye.